नमस्कार दोस्तों, मैं Rajesh Kapoor Tech Talks के एक और एपिसोड, एक नए एपिसोड के अंदर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। Tech Talks एक ऐसी सीरीज़ बनती जा रही है जिसको लोग फॉलो करते हैं अपनी टेक्नोलॉजिकल गैप्स को जानने के लिए और कुछ समाधानों के लिए। हम लोगों ने बहुत से एक्सपर्ट से यहाँ बातें करी, हम लोगों ने उनसे टेक्नोलॉजी के बारे में जाना, कैसे वो इवॉल्व हुई और जब इवॉल्व हो रही थी तो उससे किस तरीके से हमारी ज़िंदगी जो प्रेजेंट उस समय की थी और टेक्नोलॉजी जहाँ पर उसे ले जा रही थी उसके बीच में गैप्स क्रिएट किए। गैप्स हम लोग उन उन चीज़ों को कहते हैं जहाँ जब टेक्नोलॉजी इम्प्लीमेंट हो रही होती है तो अपनी तरफ से तो चीज़ें बहुत फास्ट हमें दिख रही हैं होती हुई, लेकिन फिर कहीं ना कहीं कुछ सिक्योरिटी इश्यूज आ जाते हैं जिनको हम लोगों को भरना बहुत ज़रूरी हो जाता है। इन्हीं को हम लोग गैप्स कहते हैं। इन्हीं गैप्स को फिलअप करने के लिए हमारे साथ मौजूद रहते हैं डॉक्टर Naveen Dham. डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
जी एस पी एल के फाउंडर हैं और एक बहुत ही नामी साइबर एक्सपर्ट हैं। इनका कंप्लायंसेस के ऊपर बहुत ही अच्छी पकड़ है और साथ ही में बैंक्स हों या कोई भी बड़ा कॉर्पोरेट हो, उसको किस तरीके से अपने आईटी को सुचारू रूप से चलाना चाहिए उसके ऊपर गाइडेंस इनकी और इनकी टीम जो है समय समय पर देती रहती है। आज जैसे इस सीरीज़ को बनाते हुए हमारे को ये गाइडेंस दे रहे हैं, उसी प्रकार कंपनीज़ को भी ये अपनी गाइडेंस ऐसे ही देते रहते हैं। आज का जो टॉपिक है दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। ना तो हम किसी टेक्नोलॉजी की बात करेंगे, ना ही हम लोग किसी आ, उसके गैप्स की बात करेंगे। हम लोग बात करेंगे एक ऐसी ज़रूरत की जिसको दुनिया शायद नज़रअंदाज करती हुई आगे बढ़ती जा रही है, लेकिन एक समय ऐसा आएगा जब पीछे मुड़ के वो देखेगी तो इस कमी को वो बहुत ही ज़्यादा झेलेगी। आज अगर उस कमी को हम निपट लेते हैं, आज उस कमी से यदि हम लोग रूबरू हो जाते हैं तो I am sure कि आने वाली डिजिटल वर्ल्ड बहुत सेफ हो सकती है। तो आज के हमारे एक्सपर्ट जो कि हमारे को इस कमी के बारे में बताने वाले हैं, बहुत ही खास टॉपिक के बारे में बताने वाले हैं, वो हैं Irshad Saifi, जो कि भारत के बहुत ही जाने माने सीआईओ हैं। तो आइए स्वागत कर लेते हैं उनका। इरशाद साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में।
Thank you so much. Pleasure is all mine to be in this particular show, and I really look forward to have a very engaging conversation.
जी बिल्कुल, टॉपिक ही आपने इस तरह का चुना। तो आ, मैं अपने दर्शकों को बता दूं, आज हम बात करने वाले हैं कल्चर टेक की। बिल्कुल नया नाम, टेक्नोलॉजी की दुनिया के अंदर ऐसा कुछ हमने शायद अभी तक सुना ही नहीं था, लेकिन इरशाद साहब ने इसका इजाद किया तो उन्हीं से पूछ लेते हैं कि ये क्या चीज़ है। जी इरशाद जी, कुछ बताइए इसके बारे में।
जी सर, तो देखिए, ये अगर हम कल्चर की बात करते हैं तो let's go back to the time जब ये पूरी दुनिया बनी, और जब दुनिया बनी जितने भी कल्चर्स बने तो उसमें कुछ बड़ी बेसिक चीजें हैं जो हर एक कल्चर ने हमें सबको सिखाई कि भाई एक आप अच्छे इंसान बनो, आप सच बोलो, you have integrity all the time. तो जितने भी ये बेसिक एक अच्छे इंसान को बनाने के ट्रेट्स हैं वो हर एक कल्चर ने सिखाए। लेकिन कहीं ना कहीं इस भागदौड़ वाली जिंदगी के अंदर I think as you said, हम कहीं ना कहीं कुछ चीजों को लैक करते हुए आगे जा रहे हैं, और जिनका खामियाजा हम अभी इस मौजूदा टाइम में देख भी रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम देखें जितने भी सोफिस्टिकेटेड स्कैम्स दुनिया के अंदर हो रहे हैं या जितने भी साइबर अटैक्स हो रहे हैं, तो वो कौन कर रहा है? Ultimately these are the people who are highly educated, highly skilled, but क्योंकि कहीं ना कहीं वो जो उनके एक बेसिक ट्रेट्स हैं वो उनके मिस हो गए हैं, तो उन्हीं चीजों को कहीं और पे लगा के और उससे सोसाइटी का नुकसान हो रहा है। तो यही चीज अगर उनकी ठीक हो जाए तो इमेजिन कितना ज्यादा सोसाइटी का और पूरी दुनिया का भला हो सकता है। तो मतलब मेरा तो यही कहना है कि जो कल्चर है उस कल्चर को अगर हम ठीक कर देंगे तो चाहे हमारी टेक्नोलॉजी आज जो है वो रहे या अभी जो आने वाली टेक्नोलॉजी के ऊपर पूरी दुनिया में बात हो रही है, जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजीज, कोई भी रहे, अगर हमारे बेसिक्स ठीक होंगे तो we will be able to create a lot of value in this tech driven world.
Wonderful.
Ji.
सो मैं अपने दर्शकों को आसान भाषा के अंदर समझाना चाहूँगा कि कल्चर टेक से इरशाद जी का मतलब ये है कि जैसे हम लोग अपने डिफरेंट कल्चर से निकल के आते हैं, तो यदि हम लोग एक बैड एलिमेंट कहीं सोसाइटी में हैं और हमारी नौकरी कहीं लग जाती है किसी रिस्पॉन्सिबल पोजीशन पे, तो हमारा वो बैड एलिमेंट वाला फैक्टर जो है कहीं ना कहीं प्ले करेगा और डेफिनेटली टेक्नोलॉजी से छेड़खानी जो हम करेंगे वो सोसाइटी को कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चोट ज़रूर पहुंचाएगी। लेकिन यही उल्टा अगर अगर हम समझें और हम ये अपने आप को समझें कि हम बहुत अच्छे संस्कारों को लेकर यदि किसी एक कंपनी को ज्वाइन करते हैं तो डेफिनेट है कि हम अपने आसपास का माहौल भी अपने संस्कारों से, अपने कल्चर से बदल सकेंगे। यही मतलब है कल्चर टेक का, क्योंकि आज की दुनिया के अंदर जब रिक्रूटमेंट्स होती हैं तो इस चीज़ के ऊपर बहुत ध्यान दिया जाता है कि जिसे हम लोग अपनी उस रिस्पॉन्सिबल सीट पे बैठाने वाले हैं वो आगे उस टेक्नोलॉजी को कैसे ड्राइव करने वाला है। तो रुख करते हैं डॉक्टर Naveen Dham का। डॉक्टर साहब, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा सब्जेक्ट इरशाद साहब ने आज हमारे सामने रखा है और मैं समझता हूँ जो आप भी अपने सिक्योरिटीज़ में ठीक करते हैं तो वो कहीं ना कहीं कल्चरल गैप्स ही हैं जिनको आप टेक्नोलॉजी गैप्स में तब्दील हुआ देखते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल। इसमें जैसे कि अगर आप देखो किसी भी साइबर सिक्योरिटी कंप्लायंस को अगर आपने ऑर्गेनाइजेशन में प्रॉपरली उसको इम्प्लीमेंट करना है तो इम्प्लीमेंट करते वक्त हमें जो भी एम्प्लॉयज़ हैं या जो भी इसको साइबर सिक्योरिटी को ड्राइव करने जा रहे हैं उनको ट्रेनिंग देनी पड़ती है। तो उनके कल्चर में हमें लेके आना होता है कि आपको अब इस तरह से चलना है, पहले आप ऐसे चल रहे थे, अब आपको इस इस गाइडलाइंस पे चलना है। तो उनके कल्चर में we have to bring the things into their blood. तो वो training is the integral part of that particular compliance. तो उस वक्त जैसे कि आप समझिए एक एम्प्लॉय है, सिस्टम पे बैठा है, तो पहले इम्प्लीमेंटेशन या साइबर सिक्योरिटी कंप्लायंस इम्प्लीमेंट करने से पहले वो आपके सिस्टम से उठ के वैसे ही चला जाता था, पर अब हम उनको कहते हैं कि नहीं, आपको अपने सिस्टम को लॉक करके जाना है। तो वो विंडोज़ पे लॉक करके जाएं जाएं उठेंगे और नहीं तो नहीं उठेंगे। तो ये कल्चर में हम लाते हैं उनके, पर अगर वो इसको फॉलो नहीं करते तब वो साइबर अटैक्स का जो है शिकार बन जाते हैं।
ये बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन रही है इरशाद साहब, और आपका इतना वास्ट एक्सपीरियंस है तो आपने ये चीज़ कब नोटिस करी और आप उसको कैसे सोच पाए कि कहीं ना कहीं इसका एक बहुत गलत इफेक्ट हमारी टेक्नोलॉजिकल वर्ल्ड पे होने वाला है?
जी, थैंक यू करण जी। देखिए, let me take a step back. सबसे पहले तो जो अभी बात कर रहे थे वो पीपल के सेंट्रिक था। एक्चुअली हम टेक्नोलॉजी में बात करते हैं तो तीन चीज़ों की बात करते हैं, पीपल, टेक्नोलॉजी एंड प्रोसेस।
Okay.
अब आज का टॉपिक बड़ा हाईली पीपल सेंट्रिक है और उसमें भी कल्चरल और टेक है। तो देखिए, ये गैप तो मैं मुझे तकरीबन 20 साल का एक्सपीरियंस है और हम जब भी बात करते हैं साइबर सिक्योरिटी की या टेक्नोलॉजी की तो हम कहते हैं people is the first line of defence, कि सबसे पहला डिफेंस लोग हैं, जो हमारे लोग हैं।
हम्म।
फॉर एग्जांपल फिशिंग ईमेल आया, अब फिश अब हमने टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी अच्छी दुनिया की लगा दी, बट अगर वो लोग अच्छे से ट्रेन नहीं हैं और वो लोग उस चीज को समझ नहीं पा रहे हैं या उन्होंने गलती से एक्शन ले लिया, तो despite of putting all sophisticated technologies, people will be able to compromise and the attackers will gain the access of the systems. So which is where I was deeply thinking कि हम टेक्नोलॉजी के ऊपर बहुत अच्छे अच्छे से ध्यान दे रहे हैं, प्रोसेस खूब इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, बट पीपल फ्रंट पे इतना कुछ हो नहीं रहा है। और उसमें अगर ये जो बैड एक्टर्स हैं, इन बैड एक्टर्स को कुछ हद तक अगर सुधारे, उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो भी जहाँ पे काम कर रहा है, इस तरह का एक कल्चर बना दिया जाए जिसमें right from top to bottom सारे के सारे लोग चीज़ों को समझे, उसको सेंसिटाइज हो जाए और उसके साथ साथ जो भी कंपनी के पॉलिसी हैं, प्रोसेस हैं, उसको अच्छे से फॉलो करें और फॉलो करने के बाद उनको अडहेयर करें। वो किसी भी कैपेसिटी में हो, चाहे आईटी का एडमिनिस्ट्रेटर है, चाहे एक वर्कशॉप पे या शॉप फ्लोर पे एक पर्टिकुलर इंजीनियर काम कर रहा है। तो ये एक्चुअली एक पर्टिकुलर ग्रुप की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, ये पूरे के पूरे अगर ऑर्गेनाइजेशन के कॉन्टेक्स्ट में करें तो ऑर्गेनाइजेशन एज अ होल हम सबको मिला के रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और कंट्री की बात करें, नेशन की बात करें, सिटी की बात करें तो सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। एंड देन अगेन अगर इस दायरे को बढ़ाएं तो पूरी दुनिया में जितने भी लोग रह रहे हैं उन सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी।
अगर हम किसी बड़े कॉर्पोरेट की बात करते हैं तो बड़े सारे एलिमेंट्स होते हैं जो कि एक काम को एक अंजाम तक पहुंचाने के लिए रिस्पॉन्सिबल रहते हैं। उसमें टेक्नोलॉजी के लिए भी जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं वो भी होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल के लोग भी होते हैं, मैनेजरियल लेवल के लोग भी होते हैं। तो अब आ, हम लोग किसी एक प्रोजेक्ट को अगर हम लोग विजुअलाइज करें इस समय कि एक कॉर्पोरेट उसके ऊपर काम कर रहा है तो ये सभी डिपार्टमेंट्स का यूजेज उसमें आ जाता है। आप क्या समझते हैं कि कल्चर यदि हम टेक्नोलॉजी में इनकलकेट करें तो क्या बाकी के जो आ, आ, लोग हैं जो एडमिनिस्ट्रेटिव से सेक्शन से बिलोंग करते हैं, मैनेजरियल से बिलोंग करते हैं या इंजीनियरिंग से बिलोंग करते हैं, क्या आ, वो करप्ट नहीं करेंगे टेक्नोलॉजी के जो लोग हैं उनको कुछ इन्फॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करने के लिए, कुछ इन्फॉर्मेशन इम्प्लांट करने के लिए, क्या ये करप्शन जो है वो रुक सकती हैं? Is it possible?
देखिए, दुनिया में मुझे ऐसा लगता है कि कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। And we have so many stories that we hear in the world कि एक आदमी ऐसा था, उससे ऐसा हो गया। इम्पॉर्टेंट ये है कि लोग इस चीज को पहले तो समझें, और समझने के बाद वो कहते हैं ना कि भूला वो नहीं है जो भूल जाए, भूला वो है जो शाम को अपना घर आ जाए, और जो शाम को घर पे आ जाए उसको भूला नहीं कहते। तो अगर लोग वाकई ही इसको सीरियसली समझ लें कि ये बड़ी प्रॉब्लम है, अनएथिकल इशू है, अगर कोई कुछ लोग ऐसा करते हैं तो उससे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और उससे और इसको करने के लिए ऐसा नहीं है कि हमने किसी ने भी एक ईमेल डाल दिया या एक पॉलिसी बना दी और सोचे कि उससे ही सारा का सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इसके लिए कंसिस्टेंट एफर्ट चाहिए।
जी।
एफर्ट क्या है कि नंबर वन तो it starts from the top कि आपने गाइडलाइन बना दिए, प्रोसीजर्स बना दिए और बना के लोगों को एजुकेट किया। फिर उसके बाद दूसरा आता है कि लीड बाय एग्जाम्पल। तो एज अ सीनियर जो भी अपनी ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर है, they will have to first demonstrate कि बॉस अगर हम बात कर रहे हैं कि ये कल्चर कंपनी में होना चाहिए तो उस कल्चर का मतलब क्या है, तो वो अपने डे टू डे एक्शन से उसको डेमोन्स्ट्रेट करें।
जी।
जैसे कि लोगों की रिस्पेक्ट करना है, लोगों को अगर सपोज कीजिए कोई लेट आ गया बहुत सारे होते रहते हैं ऑफिसेज में केसेस। तो लोगों की रिस्पेक्ट हो गया, लोगों को अप्रिशिएट करना हो गया, उनके साथ हम्बल तरीके से बर्ताव करना हो गया। तो ये सारी चीजें जब डेमोन्स्ट्रेट होंगी, demonstrate at all the level होंगी, तो धीरे धीरे कल्चर चेंज होगा। और कल्चर सब कुछ चेंज करना आसान है।
जी।
टेक्नोलॉजी को अगर आपको चेंज करना है, ठीक है, एक्स टेक्नोलॉजी को वाई लगाना है, these are all the machines that can be changed, but humans are not tuned like that. तो ह्यूमंस को चेंज करना सबसे मुश्किल है और सबसे आसान भी है कि अगर उनको राइट तरीके से राइट चीजों के साथ उनके साथ काम किया जाए, तो I think they can be changed. और इमेजिन कीजिए अगर लोग चेंज हो जाते हैं कुछ हद तक, आई वोंट से कि हंड्रेड परसेंट है तो हंड्रेड परसेंट हो जाएंगे, बट अगर सेवेंटी एटी परसेंट भी अगर एफर्ट्स कंटिन्यूस डालने से चेंजेस आते हैं, तो not only it will be productive for the organization, it will also help us in saving lot of cost.
हम्म।
तो ये कल्चर टेक एक्चुअली कॉन्सेप्ट तो है ही है, मतलब पीपल में से कि यार नहीं ये पता नहीं क्या नया जार्गन है, but actually if people implement it well, this can actually save a lot of cost to them. जी।
ये जार्गन तो है, लेकिन साथ में जब ये जागरण में बदलेगा तो काफ़ी सारी तब्दीलियां लेकर आएगा। दोस्तों, हम लोग यहाँ आपको टॉपिक से एक बार फिर से जोड़ने की कोशिश करते हैं। आप ये समझिए कि एक व्यक्ति जब आईटी को पढ़ता है और उसको उसके न्यूएंसेस को समझ जाता है, तो या तो वो एक रैंसमवेयर एक्सपर्ट बन सकता है या फिर वो एक रैंसमवेयर बनाने वाला बन सकता है। तो हम लोग इसी एक थिन लाइन के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं और इससे I think doctor Naveen Dham बहुत अच्छे से वाकिफ़ हैं, क्योंकि उनका एक, एक डिपार्टमेंट है एथिकल हैकिंग का भी, जो कि इनको अपने सिक्योरिटी डिवीज़न को चलाने के लिए ज़रूरी भी है इम्प्लीमेंट करना। धाम साहब, जैसे हम लोग, आप जब कब, कभी पेनिट्रेशन को चेक करते हैं किसी कंपनी में, वल्नरेबिलिटी को चेक करते हैं किसी कंपनी में, तो आपकी टीम को भी उन उस तरह से सोचना पड़ता है जिस तरीके से एक हैकर या रैंसमवेयर एक्सपर्ट सोचते हैं, डेवलपर्स रादर। तो आपको कहीं कभी टेम्पटेशंस ऐसी फील नहीं होती कि मैं तो कंपनी के अंदर तक पहुंच गया, अब इसके वैल्यूएबल सीक्रेट्स को जो है मैं कैसे भी एक्सट्रैक्ट कर सकता हूँ? दोनों तरह की मिक्स्ड फीलिंग्स कभी हुई?
नहीं, देखिए ये भी एक कल्चर का ही पार्ट है कि हमारा कल्चर ऐसा रहा कि <laughs> हमेशा उस साइड पे रहे, डिफेंडिंग साइड पे।
जी।
तो हम जैसे कि एक आर्मी मैन का कल्चर होता है, वो कहता है कि हाँ मुझे देश को बचाना है तो बचाना ही है, वो टेररिस्ट की साइड पे नहीं जा सकता।
हम्म।
तो वो वैसे ही देशभक्ति की भावना जैसे उनमें होती है वैसे हमारे अंदर भी रहती है कि नहीं हमें इसी साइड पे रहना है और कंपनीज को बचाना है अटैक से।
जी, जी। जी।
तो वो फीलिंग कभी आई नहीं वैसे।
जी।
<laughs>
Tech Talks टेक्नोलॉजी का शो है। हम लोग यहाँ पर कल्चर की बात करते हुए देखते रहे हैं, लेकिन इसको बखूबी हम लोग टेक्नोलॉजी से जोड़ने वाले हैं।
आइए इरशाद साहब से फिर से एक बार रूबरू होते हैं। इरशाद जी, जब हम लोग बात करते हैं कल्चर की तो आईटी का अपना एक कल्चर है। आपने जैसे कहा कि हम लोग किसी व्यक्ति को यदि एक सीधी लाइन दे देंगे चलने के लिए तो वो सीधी लाइन पे चलेगा और कंपनी को इंश्योर करना होगा कि वो सीधी लाइन पे ही चल रहा हो। तो यदि हम लोग इसको इस तरह से बोलें कि यदि हम लोग अपनी पॉलिसीज़ को एक बार आईटी की डिफ़ाइन कर दें, एक कंपनी डिफ़ाइन कर दे और स्ट्रिक्ट एकदम रहे कि ये पॉलिसीज़ कभी भी ब्रीच नहीं होने वाली हैं या फिर कभी भी बाईपास नहीं होने वाली हैं, तो I am sure जो आईटी का कल्चर उस समय बनने वाला है वो बहुत ही कंपनी को स्ट्रेंथन करने वाला होने वाला है। तो आपको क्या लगता है अपने एक्सपीरियंस से कि हमें आईटी के ऐसे कौन से कल्चर को इनकलकेट करना चाहिए?
मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि एक प्रीवियस कंपनी के अंदर एक आ, मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है उसको मैं शेयर करता हूँ। तो क्या था कि आईटी एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, उनको हमने पॉलिसी दिया हुआ था कि ये पॉलिसीज आपको फॉलो करना है। बट होता क्या है बेचारे at times there are certain powerful people in the organization who comes with the power and say कि आप ये फटाफट मेरा ये काम कीजिए। And many a times what happens कि कुछ बेचारे लोग उसको फॉलो कर लेते हैं and they bypass the process. But fortunately in my case it was very clear कि ये बाईपास नहीं करना है प्रोसेस। तो एक पावरफुल पर्सन आया कि नहीं, मैंने एक मेल भेजा है गलती से किसी को, आप उनका मेल बॉक्स खोलिए और डिलीट कर दीजिए मेल। तो दिस गाय सेड कि सर ये तो नहीं हो सकता हमारी कंपनी के अंदर, बिकॉज ये पॉलिसी है हमारी और इस पॉलिसी को हम बाईपास नहीं कर सकते। ही सेड मैनेजर कौन है तुम्हारा, मैनेजर से बात कराइए। तो that guy came to me, he said कि ये ये करना है and you don't know me who I am in the company, तो आपको ये करना पड़ेगा। आई सेड सॉरी, हमारा तो ये पॉलिसी है और ये पॉलिसी मैंने नहीं लिखी, ये पॉलिसी हमने पूरा मैनेजमेंट बोर्ड, सीईओ सबके साथ मिलके हमने ये पॉलिसी लिखा है, तो हम ये नहीं कर सकते हैं। अगर आप इतना फोर्स कर रहे हैं तो आपके पास दो ही ऑप्शन है, या तो इस पॉलिसी को आप ले जाइए और चेंज करा के ले आइए, या फिर जो इस पॉलिसी में लिखा है उसको फॉलो कीजिए। तो then he thought for some time and then finally he had no choice but to follow the policy. और उसने वो जो भी अप्रूवल्स, लेवल ऑफ अप्रूवल्स थे वो लेके आए और आके दिया, और फिर जो उन्होंने काम कराना था वो किया। ऐसा फिर एक दो बार हुआ, बट उसको फिर हमने वैसे ही रिएक्ट किया। He try to create lot of escalation जो टिपिकली कॉर्पोरेट्स में होता है, but our team stand by it कि ये पॉलिसी प्रोसीजर है कंपनी के और इसी से कंपनी चलेगी, कंपनी एक इंडिविजुअल से नहीं चलेगी और कंपनी किसी एक इंडिविजुअल से बाईपास भी नहीं होगी। तो इस तरह की चीजें, तो ये तो एक एग्जाम्पल, तो इस इसमें मतलब पूरा का पूरा इस एग्जाम्पल में ये समझ आया कि अगर हम जो भी पॉलिसी प्रोसीजर है उसको कंप्लीटली अबाइड करें तो उससे फिर वो कल्चर चेंज होता है। अदरवाइज पॉलिसी प्रोसीजर बनती हैं, जैसे धाम साहब बड़ी सारी कंपनीज में बनाते हैं, वो बनती हैं नाम के लिए और फिर वो साइड में रखी रहती है।
मतलब there are many companies who might do this, but if we seriously follow these procedures and policies, these are all beneficial for the organization. एक एक पर्टिकुलर पर्सन के लिए नहीं।
जी, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। ये एक सभी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, उसके बेनिफिट के लिए इन इस कल्चरल जो डिप्लोमेसी को या कल्चरल पॉलिसीज़ को लागू करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। लेकिन धाम साहब, आपका काम तो प्रोबिंग का है, आप तो जाते हैं और जाकर सभी को पता भी होता है कि आपकी और आपकी टीम जो आई है वो आपकी सारी सिक्योरिटीज़ को एक बार तो डिसइंटीग्रेट करने वाली है, पूरा उसको तार तार करके फिर समझने वाली है कि इसके अंदर कौन सी कड़ी मिसिंग थी और उसको इम्प्लीमेंट करवाने वाली है। तो ऐसे केसेस के अंदर आपको कमियां बहुत सी दिखती होंगी। तो जहाँ तक हम बात कर रहे हैं कल्चरल पॉलिसी की, कंपनी की, तो उसके अंदर कई दफ़ा बहुत हायर लेवल के ऊपर जब ब्रीचेस दिखते होंगे आपको, तो क्या वहाँ से कोई प्रेशर आता हुआ कभी महसूस हुआ? कुछ शेयर कीजिए हमारे साथ।
हाँ जी, बिल्कुल ऐसा होता है।
जी।
जब हम करते हैं, जब ऑडिट कर रहे होते हैं तो कभी हायर मैनेजमेंट के लोगों के साथ बैठते हैं तो वो उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते कि नहीं ये नहीं हो सकता, मतलब आ, आ, ये हम इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे, हम इसको फॉलो नहीं करेंगे।
हम्म, हम्म,
तो जबकि जो पॉलिसीज़ होती हैं वो सीईओ से साइंड होती हैं, राइट। तो जब वो साइंड होती हैं तो अब जो भी नीचे लोग हैं उनको फॉलो करना ही है। जैसे कि एक एग्जांपल मैं बताता हूँ कि लैपटॉप अगर कोई अंदर लेके जाता है कंपनी के अंदर तो उसको अपना, या कोई भी बैग लेके जा रहा है उसको अपने गार्ड से चेक करवाना ज़रूरी होता है। तो जो हायर मैनेजमेंट के लोग हैं वो नॉर्मली उसको बाईपास कर जाते हैं, क्योंकि जब वो उसको देखता है गार्ड तो गार्ड सैल्यूट मार के उनको जाने देता है, राइट।
हम्म,
और मोस्टली कंपनीज में मैंने ऐसा ही देखा, पर कई ऐसी कंपनीज भी हैं जहाँ पर हायर मैनेजमेंट के लोग, इवन एमडी जो सीईओ लेवल तक के लोग हैं, वो खुद जाके अपना बैग गार्ड के सामने रखते हैं, वो उसको चेक करवाते हैं, फिर अंदर जाते हैं।
जी।
तो ये हमेशा टॉप टू बॉटम ही चलती है पॉलिसीज़।
हम्म,
अगर टॉप वाले फॉलो करेंगे तो नीचे देख के सब फॉलो करेंगे उसको। तो ये जो है ये एक कल्चर है जिस जो कि कंपनी को खुद अपने एम्प्लॉयज़ में डालना पड़ता है, उनके ब्लड में खुद फॉलो करके, लीड बाय एग्जांपल।
जी, जी। बिल्कुल ठीक बात है। और जहाँ तक मैं समझता हूँ, आईटी का एक ही कल्चर है और वो है एक secure domain, secure working. So Irshad साहब, ये ब्रीचेस तो हम शायद अवॉइड नहीं कर पाएंगे बिकॉज जब हम एक बहुत सीनियर लेवल पर पहुँच जाते हैं, जैसा कि अभी धाम साहब ने भी एग्जांपल में बताया आपने, तो वहाँ पर अपने अपने वेट को थ्रो करना एक आदत सी बन जाती है, तो वहाँ ब्रीचेस तो होंगे ही। और शायद किसी को, किसी एक गार्ड जैसे व्यक्ति को टोकना कि आप दिखाइए अपना ब्रीफ केस, ब्रीफ केस चेक करा के जाने का नॉर्म है, शायद बड़ा मुश्किल हो जाता होगा। तो आईटी इसमें कहाँ तक रोल प्ले कर सकती है और वो क्या हो सकता है?
ये आईटी जो रोल यहाँ पे प्ले कर सकती है, and which I am seeing that IT is continuously playing a very powerful role even at the board level. So information and cyber security is now a board agenda. Earlier, it never used to be a board agenda. So what IT team can do is to bring some of these incidents and highlight these as a risk to the board. Because अब मैं एक और एग्जांपल दूंगा जो धाम साहब ने दिया, उसके अलावा एक दो और एग्जांपल दूंगा। जैसे फॉर एग्जांपल पासवर्ड पॉलिसी होता है, राइट? पासवर्ड पॉलिसी किसी कंपनी में है कि हर दो महीने में या एक महीने में पासवर्ड चेंज होगा। Now somebody will have to see whether this policy is applicable for everybody or there are certain exceptions, and those exceptions could be again at the top. Again, second example, PC domain में होना चाहिए, अब वो सबका है या कुछ का नहीं हुआ है? Because see what we have to see is, ऐसा हो सकता है कि आपने 99.9% को एसेट्स को आपने सिक्योर किया, बट अगर थोड़ा सा भी एसेट्स या थोड़ा सा भी लीक पॉइंट रह गया तो अटैकर तो वहां से भी आ सकता है। फॉर एग्जांपल घर का एक अगर एग्जांपल लें तो घर में क्या होता है, घर में हम पूरे घर को सिक्योर कर देते हैं, बट अगर एक गेट पे एक ताला नहीं लगाया तो नो मैटर हमने कितने सिक्योरिटी गार्ड्स बिठा रखे हैं और कितनी बढ़िया बढ़िया फेंसिंग और बड़ी सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी लगा रखी है, अगर एक लूप होल भी रह गया तो the wrong person can come from that entry and can destroy the whole house. Similarly, in the corporate, we have to really look at each and every parameter, and that is a responsibility of the IT to go to the management and say, look, these are the areas which are good, but these are the risks that we are seeing. And to mitigate this risk, these are the plan. और उस प्लान में ही we can also in, include this cultural related things as well. कि कुछ चीजें हैं जो टेक्नोलॉजी ड्रिवन हो सकती हैं, कुछ चीजें पीपल ड्रिवन हो सकती हैं, कुछ चीजों पे you can push. There are few things which are ongoing, ongoing basis पे उनका कल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन कराना। जी सर।
सो, डॉक्टर धाम, uh, जैसे अब यहाँ से मैंने इरशाद साहब से तो इनपुट लिया, आपसे भी एक लेना ज़रूरी है। एक आइडियल, uh, जो सेटअप होना चाहिए जिसमें हम लोग ये समझें कि आईटी, uh, ड्रिवन कल्चरल पॉलिसीज़ जो हैं वो इम्प्लीमेंट होती हैं। जैसे मैं इसको अगर अपने दर्शकों के लिए क्लैरिफाई करूं तो एक आईटी जो है वो काफ़ी हद तक, अ, किसी भी मिसक्रिएंट को रोक सकती है कुछ भी बदमाशी करने से। तो धाम साहब, आपका राय क्या रहेगी कि, अ, क्या ज़रूरी है एक ऑर्गेनाइजेशन को, अ, करने के लिए, इस तरह की एक आईटी पॉलिसी बनाने के लिए?
ऑर्गेनाइजेशन को देखो कल्चर तो फॉलो करना ही है, बट साथ में कुछ ऐसा टेक्नोलॉजी के थ्रू भी हो सकता है जिसमें कि वो कल्चर फॉलो ना भी करना चाहे तब भी उनको करना पड़े।
हम्म।
जैसे कि एक प्रोडक्ट है जैसे डेटा लॉस प्रिवेंशन है। अब वो क्या करता है कि अगर एम्प्लॉय पेन ड्राइव लगा रहा है आपके सिस्टम में, अपने लैपटॉप में डेटा निकालने के लिए, जो कि उसको नहीं करना चाहिए, पर यहाँ पर वो टेक्नोलॉजी उसको रोक देती है, टेक्नोलॉजी उसे वो काम नहीं करने देती, राइट।
हम्म।
तो वो अगर पासवर्ड हम पॉलिसी में लिखा है कि एट करेक्टर का पासवर्ड होना चाहिए, पर वो एट करेक्टर और कम्प्लेक्स पासवर्ड होना चाहिए, वो कम्प्लेक्स की जगह सिंपल पासवर्ड रख रहा है one two three four five, वो टेक्नोलॉजी उसको मना ही कर देगी, उसको सामने प्रॉम्प्ट आ जाएगा you can not keep this password as simple, you should use alphabets, characters, special characters, right, और and it should be eight eight character password. तो वो टेक्नोलॉजी उसको खुद ही करेक्ट कर देती है। तो टेक्नोलॉजी जो है फोर्स कल्चर कल्चर को फोर्स कर देती है, एनफोर्स कर देती है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर फॉलो करने के लिए।
जी। बहुत बढ़िया। सो uh, मैं अपने दोनों ही एक्सपर्ट्स का यहाँ पर बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ। इरशाद साहब, आपका आपने समय निकाला, मैं देख पा रहा हूँ कि आप अभी भी अपने ऑफिस में हैं और uh, अपने कीमती समय को आपने हमें दिया, ये उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर धाम, आपके तरफ से तो हमेशा ही बड़ी वैल्यूएबल इनपुट्स हमें मिलती हैं। डॉक्टर धाम एक बहुत जाने माने साइबर एक्सपर्ट हैं, जैसे कि मैंने शुरू में कहा था, लेकिन उनकी आपको जब भी ज़रूरत पड़े अपनी कंपनी को सिक्योर करने के लिए उनके नंबर्स यहाँ पे मैं दे रहा हूँ। Irshad Saifi साहब जो हैं वो भारत के बहुत ही सॉट आफ्टर सी आई ओज़ हैं और सी टी ओ हैं, तो डेफिनेटली उनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स हम लोग यहाँ पर आपको दे रहे हैं, तो आप उनसे अपने क्वेश्चंस मार्क कर सकते हैं और पूछ सकते हैं अपनी आईटी को और सिक्योर करने के तरीके। आ, मैं आपको बस यही कहना चाहूँगा कि आईटी का सिर्फ एक ही कल्चर होना चाहिए और वो ये होना चाहिए कि आपके डेटा को हर प्रकार से सिक्योर रखे। इस कल्चर को हम लोगों ने इनकलकेट किया क्लाउड एक्सेस के अंदर। क्लाउड एक्सेस एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपके डेटा को हर प्रकार से सिक्योर रखता है। आप फायरवॉल्स अपने यहाँ लगाएं ना लगाएं, आप डेटा पॉलिसीज़ को अपने यहाँ बनाएं ना बनाएं, लेकिन क्लाउड एक्सेस ने एक ऐसा प्लेटफॉर्म तैयार कर दिया है जो हर प्रकार से आपको फायरवॉल्स के थ्रू ही डेटा को पास करवाएगा और हमेशा ही आपके डेटा की मल्टीपल बैकअप्स ज़रूर रखेगा। सो क्लाउड एक्सेस से यदि आप जुड़ना चाहते हैं तो ये नंबर्स हम लोग आपको यहाँ पर दे रहे हैं उनके। हमारे साथ रूबरू होना चाहते हैं, इस शो में आना चाहते हैं अपने वैल्यूएबल इनपुट्स देने के लिए, तो हमारे नंबर्स भी आपको हम लोग यहाँ पे फ्लैश कर रहे हैं। ज़रूर जुड़िए, इसी तरीके से अपना प्यार भेजते रहिए और Tech Talks को एक आ, मुकाम ऐसा दीजिए कि लोग उसको ज़रूर फॉलो करें। धन्यवाद।